Supreme Court से अगले माह राम मंदिर पर फैसला आने से पहले संघ परिवार में मंथन तेज हो गया है। इस मुद्दे को लेकर दिल्ली में तीन दिनी विशेष बैठक बुधवार को शुरू हुई। इस बीच राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ ने ट्वीट कर कहा है कि श्री राम जन्मभूमि पर मंदिर निर्माण के मामले में Supreme Court का निर्णय जो भी आए, उसे खुले मन से स्वीकार करना चाहिए। देश भर में वातावरण सौहार्दपूर्ण रहे, यह सबका दायित्व है। दिल्ली के छतरपुर के ध्यान साधना केंद्र में बैठक के पहले दिन बुधवार को RSS और भाजपा के शीर्ष नेतृत्व के साथ ही अनुषंगिक संगठनों के पदाधिकारी भी शामिल हुए। सर संघ चालक मोहन भागवत व सर कार्यवाह भैयाजी जोशी की विशेष मौजूदगी के अलावा सभी सह कार्य सर कार्यवाह और क्षेत्रीय प्रचारकों को भी विशेष रूप से बुलाया गया है। भाजपा अध्यक्ष अमित शाह, पार्टी के संगठन महामंत्री बी एल संतोष, कार्यकारी अध्यक्ष जे पी नड्डा भी बैठक में शामिल हुए। पहले यह बैठक 30 अक्टूबर से 5 नवंबर तक हरिद्वार में होनी थी, जो किन्हीं कारणों से निरस्त हो गई। संघ के एक पदाधिकारी ने कहा, अयोध्या पर कोर्ट के फैसले को लेकर यह आपात बैठक हो रही है। इसमें सभी संभावित फैसलों के साथ उसके विकल्पों पर भी विचार विमर्श हो रहा है। सूत्रों के मुताबिक संघ फैसला पक्ष में आने को लेकर आश्वस्त है। कोई पेच फंसने की स्थिति में आगे की रणनीति क्या हो सकती है, किस तरह राम भक्तों को संतुष्ट किया जा सकता है, इन सब सवालों का हल तलाशा जा रहा है, जिसके लिए यह बैठक हो रही है।